जापान ने अपने एच थ्री मीडियम rocket को मंगलवार को लिफ्ट ऑफ के बाद तबाह कर दिया। जापान की एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी ने से लॉन्च होने के बाद rocket का सेकेंड स्टेज इंजन फेल हो गया। इसके बाद जे ए एक्स ए ने rocket को सेल्फ डिडक्ट सिग्नल भेज दिए। बता दें कि rocket में एक A L O S three observational satellite थी। ये एक डिजास्टर मैनेजमेंट सैटेलाइट है और जिसमें एक इंफ्रारेड सेंसर लगा हुआ था। इसकी मदद से नॉर्थ कोरिया के बैलिस्टिक मिसाइल को डिटेक्ट किया जा सकता है। इसके अलावा इस rocket का इस्तेमाल सरकारी और कमर्शियल सैटेलाइट्स को पृथ्वी की कक्षा में पहुंचाने के लिए भी किया जाता था।